नमस्कार, स्वागत है आपका जय भारत टीवी में। मैं हूं आपके साथ आकांक्षा थापा। क्या भाजपा के नेता पार्टी से नाराज चल रहे हैं? जी हां, साल दो हज़ार सोलह में भाजपा से में शामिल हुए ग्यारह कांग्रेसी नेता अपनी शिकायतें लेकर और नाराजगी के साथ सामने आ रहे हैं और जिस तरह से उन्हें दिग्गज नेताओं का साथ मिल रहा है, जैसे कि डॉक्टर हरक सिंह रावत, सुबोध उनियाल और तमाम दिग्गज नेताओं का साथ मिल रहा है, उस वजह से ये मामला तूल पकड़ता जा रहा है। और ऐसा भी माना जा रहा है कि अब आने वाले चुनाव से पहले पार्टी में बड़ी टूट हो सकती है। क्या ये नेता बीजेपी का दामन छोड़ वापस से कांग्रेस का साथ अपनाएंगे? देखिए हमारी इस रिपोर्ट में।
बीजेपी में शामिल हुए तमाम पूर्व कांग्रेसी नेताओं को लेकर एक बार फिर हलचल बढ़ गई है। कयास लगाए जा रहे हैं कि कांग्रेस छोड़ बीजेपी में आए ये नेता फिर पाला बदल सकते हैं। जी हां, रायपुर से बीजेपी विधायक उमेश शर्मा काऊ के झगड़े के बाद दूसरे पूर्व कांग्रेसी नेताओं का दर्द भी सामने आने लगा है। कांग्रेस के बागी ये नेता अब काऊ के समर्थन में खुलकर खड़े हो गए हैं। उमेश शर्मा काऊ ने भी बीजेपी को खुली चुनौती दे दी है। काऊ ने दिल्ली में बीजेपी के राष्ट्रीय नेतृत्व के समक्ष अपनी पीड़ा बयान कर दी है। उनका कहना है कि उनके साथ बीजेपी में सौतेला व्यवहार किया जा रहा है। न्याय नहीं मिला तो वो दूसरे सभी पूर्व कांग्रेसी नेताओं के साथ मिलकर फैसला लेंगे।
हमने तो कहा कि हमारे साथ पाँच साल से ये परिस्थितियाँ चल रही हैं, हम प्रदेश अध्यक्ष और अपने सभी जिस स्तर पे भी हम कह सकते थे वो बात हम प्रदेश में कह चुके, अब आपके पास आए हैं, अब निर्णय आपको करना है। और बहुत प्यार दिया, बहुत सम्मान दिया, उसके लिए हमने उनका आभार भी किया, सबका धन्यवाद किया। अब जो भी निर्णय है वो राष्ट्रीय स्तर से लेना है। अगर कोई निर्णय नहीं होता फिर हमारा एक अपना संगठन है, ग्रुप है हम लोग।
इधर कैबिनेट मंत्री डॉक्टर हरक सिंह रावत भी अपने पुराने साथी विधायक उमेश शर्मा काऊ के समर्थन में उतर गए हैं। हरक सिंह रावत के काऊ की पैरवी में उतर आने से सूबे की सियासत में हलचल है। हरक सिंह रावत ने साफ कर दिया है कि अगर बीजेपी में काऊ के साथ गलत व्यवहार होगा तो यह बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। हरक सिंह रावत ने यह भी कहा कि बीजेपी में कुछ लोग हैं जो पूर्व कांग्रेसी नेताओं के खिलाफ पिछले पांच सालों में लगातार षड्यंत्र करते आए हैं और ऐसे षड्यंत्रकारियों को वो मुंहतोड़ जवाब देंगे।
हम काऊ भाई के साथ हैं, बिल्कुल कंधे से कंधा में। जब वो हमारे साथ उस बुरे दौर में मेरे एक अनुरोध पर एक बार मैंने उनसे कहा कि भाई हमें कांग्रेस छोड़नी है और अब कांग्रेस में नहीं रहना है, उन्होंने मेरे एक अनुरोध को स्वीकार किया। तो आज ये मेरी भी जिम्मेदारी बनती है कि या हमारे और साथियों की भी जिम्मेदारी बनती है कि उनके साथ या किसी और के साथ भी कोई अन्याय हो तो हम आपस में, हालांकि देखो हम भारतीय जनता पार्टी परिवार के सदस्य हैं, लेकिन किसी भी परिवार के सदस्य के साथ कोई अन्याय होता है तो पूरा परिवार साथ देता है। तो जो लोग हम हमारे खिलाफ इस तरह के षड्यंत्र कर रहे हैं, जो लोग हमारे खिलाफ इस तरह की का, का, काम कर रहे हैं, हम उनको मुंह तोड़ जवाब देने के लिए तैयार हैं।
आपको बता दें कि मार्च दो हज़ार सोलह में कांग्रेस के ग्यारह विधायक बीजेपी में शामिल हुए थे, मगर कुछ समय बाद इनकी नाराजगी भी सामने आने लगी। अब काऊ प्रकरण में जिस तरह हरक सिंह रावत आगे आए हैं, उससे सूबे की सियासत में हलचल साफ तौर पर महसूस की जा रही है। जय भारत टीवी के लिए देहरादून से कैमरामैन प्रदीप बिष्ट के साथ हेम भट्ट की रिपोर्ट।
जिस तरह से इस मामले में भाजपा के दिग्गज नेता एक के बाद एक अपना समर्थन देते जा रहे हैं, इससे उत्तराखंड की राजनीति में सियासी हलचल मचना लाजमी है। आज की इस खबर में बस इतना ही। अगर आप ताज़ा तरीन खबरों को पढ़ना चाहते हैं तो हमारे न्यूज़ पोर्टल यानी कि W W W dot Jai Bharat T V dot com पर जाइए और वहां पर तमाम बड़ी खबरें पढ़िए। साथ ही साथ हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।